जय श्री कृष्ण। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी अपनी गार्डनिंग अच्छे से कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम ZZ plant के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि ZZ plant की पत्तियाँ येलो होना, उसके बल्ब का गल, गलना या उस पौधे का ख़राब होना किस चीज़ पर डिपेंड करता है, रीजंस बताऊँगी और क्या क्या आपको उस प्लांट के साथ अब मार्च के महीने में करना चाहिए वो भी मैं बताऊँगी। एक मुझे कॉमेंट आया था रुखसाना जी का, जो कि मेरी बहुत ही प्यारी सब्सक्राइबर हैं, उनका कमेंट आया कि उन्होंने तीन महीने पहले जो है ZZ plant परचेज़ किया था, लेकिन अब वो ख़राब होने लगा है, पत्तियाँ येलो हो रही है, शायद हो सकता है उनके बल्ब भी गल रहे हो। मैंने उनसे कहा है कि आप मुझे इंस्टाग्राम पर ज़रूर अपने प्लांट का पिक भेजिए ताकि मैं उसे देख के बता सकूँ कि क्या एक्चुअली क्या प्रॉब्लम है। लेकिन आज के इस वीडियो में उनकी प्रॉब्लम का मैं सोल्यूशन करने की कोशिश करूँगी। तो वीडियो को आप लोग भी पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ऑल पर प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुँच सके और आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। तो सबसे पहले रीजंस की बात कर लेते हैं। पहला रीजंस जो आता है, पौधे में पत्तियों का येलो होना, धीरे धीरे स्टेम का येलो होना, क्योंकि पत्तियाँ झड़ने लग जाती है, फिर स्टेम येलो होती है। उसके बाद देखिए बल्ब का सूखना। तो यहाँ आप देख रहे होंगे मेरी जो एक लीव है वो भी झड़ गई है और उसकी टहनी भी सूख गई है और सिर्फ बल्ब आपको ग्रीन दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक चीज़ हो सकती है, या तो आप अंडर वाटरिंग कर रहे हैं, यानी कि कम पानी दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा खींच रहे हैं दिनों को कि बहुत बहुत दिनों में पानी दे रहे हैं, और या फिर आप ओवर वाटरिंग कर रहे हैं कि आप अत्यधिक हद से ज़्यादा, जैसे रोज़ रोज़ या एक दिन छोड़ के एक दिन, क्योंकि अभी जैसे मैं मध्य प्रदेश से हूँ, आप आप अपने यहाँ का जो सिटी है वो मुझे या स्टेट है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप कहाँ से हैं, आपने कहाँ से कमेंट किया है, आप आप कहाँ से हैं जिनके पास ZZ plant है। तो मैं उसके बारे में बता पाऊँगी कि आपके यहाँ का क्लाइमेट ऐसा है तो आपको इस तरीके से क्लाइमेट पर भी बहुत डिपेंड करता है, मौसम बहुत डिपेंड करता है किसी भी पौधे के ग्रो होने में। तो फ्रेंड्स, हो सकता है आपके पौधे का बल्ब ख़राब हो रहा हो तो उस बल्ब को हटा के आप अलग से ग्रो कर लीजिए जिसकी पत्तियाँ ज़्यादा ख़राब हो रही है जिस बल्ब की, और अगर कुछ पत्तियाँ अच्छी है तो उस बल्ब को अलग कर लीजिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप मार्च का महीना चल रहा है तो आपको एक केयर के बारे में बताऊंगी कि ज़्यादा पत्तियाँ अगर येलो हो रही है तो आप कंपोस्ट दीजिए, लेकिन हिसाब से, ओवर कंपोस्ट नहीं देना है, क्योंकि अब गर्मियाँ आ रही है ना, तो जितना कम से कम हो कंपोस्ट दीजिए। एक मुट्ठी से ज़्यादा आप दस इंच के गमले में एक मुट्ठी से ज़्यादा कंपोस्ट ना दें किसी भी पौधे में। तो यहाँ पर मौसम चेंज होने के बाद, जैसे कि क्योंकि ZZ plant जो है डॉर्मेंसी से बाहर निकला है, दिसंबर, जनवरी और फरवरी इसका डॉर्मेंसी पीरियड होता है। फरवरी में तो फिर भी हम उसे ग्रो करने लग जाते हैं, लेकिन अगर आपने रिपॉटिंग करी है तो रिपॉटिंग करते समय भी एक चीज़ का ध्यान रखिए, जब तक पौधा खुद से नहीं ये कहता कि आप मुझे रिपोर्ट करो तब तक आप उसे रिपोर्ट ना करें। पौधा कब कहेगा? जब उसमें थोड़ी थोड़ी ग्रोथ होने लगेगी और ज़्यादा बुशी हो जाएगा, तब आपको उसे रिपोर्ट करना है या उसको आपको ट्रांसप्लांट करना है। दोनों में से कोई एक कंडीशन होनी चाहिए। यहाँ पर जैसे ही आपका पौधा डॉर्मेंसी से निकलता है आपको सागरिका का सीविड देना चाहिए। ये भी पत्तियों को हरा भरा बनाने में काफ़ी हेल्प करता है।
ZZ plant की पत्तियाँ येलो होना अंडर वाटरिंग ओवर वाटरिंग के अलावा एक सनलाइट का भी बहुत प्रभाव पड़ता है। आप उसे ZZ plant को बिल्कुल भी सनलाइट पसंद नहीं है, सिर्फ ब्राइट लाइट जो होती है ना कि बस प्रकाश जो होता है, धूप का चलका, यानी कि डायरेक्ट धूप तो शाम की भी नहीं, एक घंटे की भी नहीं, आधे घंटे की भी नहीं, इसके ऊपर बिल्कुल धूप चाहिए ही नहीं। ZZ plant और स्नेक प्लांट एक लौता ऐसा प्लांट है जो आपको आ, बिल्कुल अंधेरे में भी आप रखना चाहे तो रख सकते हैं, लेकिन पौधे के साथ ऐसा मत कीजिए क्योंकि वो लिविंग थिंग है। तो सागरिका का सीवीड आप ज़रूर इसमें दीजिए, इसकी लश ग्रीन पत्तियां आपको मिलेगी। लेकिन डॉर्मेंसी से निकलते ही पौधे को जब वो थोड़े थोड़ी ग्रोथ दिखाने लगता है ना, कोई नया बल्ब निकल आया, कोई नई लीव्स निकल आई, तो उस समय दीजिए। एक ये आप ह्यूमिक एसिड ज़रूर अपने गार्डन में रखिए, क्योंकि पौधे को उस समय एक्स्ट्रा एनर्जी की ज़रूरत होती है, जो कि सीवीड तो देता ही है, लेकिन ह्यूमिक एसिड यानी कि ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी का मतलब होता है कि उसको ये जो फर्टिलाइज़र होता है ये एटमॉस्फेयर में चेंज लाता है, यानी कि मिट्टी में चेंज लाता है, मिट्टी की गुणवत्ता में चेंज लाता है, जिससे पौधा अपने को ग्रो करने के लिए आ, मतलब फ्रेंडली हो जाता है मिट्टी के साथ कि हाँ मुझे अब ग्रो होना है। तो कंपोस्ट दीजिए, लेकिन लिमिट में। सागरिका का सीवीड ला के रखिए और ह्यूमिक एसिड भी अप्लाई कीजिए। कैसे अप्लाई करना, अगर इस पर वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अब ये वाइट कलर के दाने अगर आप देख रहे हैं, अगर आपका पूरा पौधा अच्छा है या एक आधी कोई पत्ती खराब हो रही है जैसी मेरे प्लांट में हो रही है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। हम उस एक के लिए हम अपने पूरे प्लांट को ख़राब नहीं करेंगे। तो आप डीएपी के आठ से दस दाने अपने जो है मिट्टी में, इसकी जो प्लांट की मिट्टी कहीं पे भी एक जगह दबा दीजिए, दो इंच की की गुड़ाई करके। गुड़ाई का मतलब है छोटा सा होल बना के आपको उसमें डाल देना है और वाटरिंग कर देनी है। जब मिट्टी सूख जाए ना ZZ plant की, उसके बाद जब आप पानी देने जाएंगे उसके पहले आपको ये काम करना है। कोई सा भी फर्टिलाइज़र आप जो है लिक्विड वाला दे रहे हैं तो हल्की सी मॉइस्ट मिट्टी में दीजिए, एकदम गीली गीली स्वागी मिट्टी में नहीं देना है। और बिल्कुल सूख जाने पर भी कोई भी फर्टिलाइज़र आपको अप्लाई नहीं करना है। तो ZZ plant को आप शेड में रख दीजिए, बिल्कुल शेड में, जहाँ पर बिल्कुल धूप ना हो। अगर फिर भी नहीं ठीक हो रहा है तो ये सारी चीज़ें अप्लाई कीजिए। अगर फिर भी ठीक ना हो तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्ण।